जय हिंद एवरीवन। आज हम इस वीडियो में एक छोटा सा टेस्ट लगाने वाले हैं। इस वीडियो का पर्पज़ है आपका Confidence चेक। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें पढ़ा बहुत अच्छे से होता है, बहुत मेहनत की होती है, लेकिन एग्जाम में कोई नया पैटर्न देखकर या क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा टफ लगने से पैनिक आ जाता है। तो इस वीडियो में हमें करना क्या है, आप साथ ही साथ इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाएंगे। हम सारे कंप्यूटर के ही मैंने बस क्वेश्चन रखे एक सेक्शन के, इनको सॉल्व करके नए पैटर्न पे है, जैसा सीएसई का नया पैटर्न चेंज हुआ है उस हिसाब से। तो आपको ये देखना है कि आप कितने कंफर्टेबल हैं अभी क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। इस क्वेश्चन का पर्पज है हमारा Confidence चेक करना और दूसरा नॉलेज भी चेक करना। अगर आपके क्वेश्चंस नहीं बनते हैं तो घबराना नहीं है कि मेरे से गलती हो रही है, मैंने अच्छे से पढ़ा नहीं है, ये पर्पज ही नहीं है। वहाँ क्वेश्चन बहुत सारे ऐसे आएंगे ही जो किसी को नहीं बनेंगे। सिर्फ हमें ये देखना है कि क्या हम पैनिक तो नहीं कर रहे हैं। तो इस वीडियो से आपको सिर्फ इन्हीं चीज़ों को चेक करना है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है बिल्कुल सिविल सर्विस 2023 के फॉर्मेट पे। तीन स्टेटमेंट आपके पास, पढ़ लीजिए इन्हें, ज़्यादा वीडियो को पॉज कर लीजिए। Data transfer instructions are used to transfer और copy data from one location to other. Arithmetic instructions are used to perform operations on numerical data. And third statement है input output instructions are used to transfer data from and to input output devices. Typical जो हमारा नया पैटर्न आया है उसी पे है क्वेश्चंस। तीन स्टेटमेंट्स हैं, आपको बताना है तीनों सही हैं, कोई दो सही है, कोई एक सही है या कोई भी सही नहीं है। तो देखिए अब मैं इसका आंसर देता हूं। अगर आपने अभी तक सॉल्व नहीं किया तो वीडियो को ज़्यादा पॉज कर लें। इसका आंसर है इसके तीनों स्टेटमेंट सही हैं, तीनों जनरलाइज स्टेटमेंट्स हैं। इसमें हम सिंपल वही लॉजिक लगा रहे हैं जो हम सिविल सर्विस में भी यूज़ कर रहे हैं कि कोई भी हमें एक्सट्रीम वर्ड्स नहीं दिख रहे हैं जो हम कैंसिल कर सकें। एक जनरल स्टेटमेंट्स हैं तो उस हिसाब से स्टेटमेंट सही हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। With reference to arithmetic logic unit, which one of the following statement is are correct? ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है। अगर आपने इसको ढंग से पढ़ा होगा अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट का काम क्या होता है, तो आपसे ये क्वेश्चन बन जाएगा। इसमें कुछ एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है। इसका मैं फाइनल आंसर आपको बता देता हूँ। इसका आंसर है ए। सिर्फ दो ही स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है। सेकंड एंड फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट का क्या होता है काम, मैथमेटिकल ऑपरेशंस को रन करना। तो फर्स्ट और थर्ड है जो इससे रिलेटेड है। Second storage of data memory वो अलग ही काम है, तो वो तो हो नहीं सकता है। कम्युनिकेशन विद इनपुट डिवाइसेस भी अलग फंक्शन है, वो अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट का नहीं होता है। सो इस तरीके से भी सिंपली ये सॉल्व हो गया। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वही एब्रीविएशन वाला क्वेश्चन है। इस तरह के भी क्वेश्चन हमें लास्ट दो तीन पेपर जो EPFO के होते हैं उसमें एक दो मिले थे देखने के। तो ओसीआर स्टैंड फॉर, जिनको इसका आंसर पता है वो कमेंट करें।
जिनको नहीं पता है तो मैं उसको, उनको फाइनल आंसर इसका बता देता हूँ, optical character recognition. I think आपको आइडिया लग भी रहा होगा कि आपने ये चीज़ पढ़ी है या नहीं पढ़ी। अगर आप बिल्कुल ही पहली बार नाम सुन रहे हैं तो आपको आइडिया लग रहा होगा आपने कंप्यूटर अच्छे से नहीं पढ़ा है, और अगर थोड़ा थोड़ा सुना लग रहा है तो it's all right. Next question है, जैसे ये इजी क्वेश्चन है, write through technique is used in which memory for updating the data? Virtual, main, cache, auxiliary. So इसका आंसर कीजिए, ज़्यादा वीडियो को पॉज कर दीजिए। इसका आंसर है कैच मेमोरी। कैच मेमोरी को हम बहुत स्पीड से, जैसे हम कोई फंक्शन चला रहे हैं तो मेमोरी उसकी सेव होती जाती है, तो सबसे जल्दी हम जिस मेमोरी को एक्सेस कर लेते हैं वो कैच मेमोरी होती है। उस तरह से क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the term data access time means क्या होता है इसका मतलब डेटा एक्सेस टाइम का? देखिए इसका सिंपल सा लॉजिक है जो वो सॉल्व करने का होगा। डेटा के बारे में बात अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन बी में ही बस हो रही है, डेटा एक्सेस टाइम पूछा है, और सी में भी लिखा है to locate the desired data. तो बी और सी में आप देख सकते हैं सारे के सारे तो होंगे नहीं, क्योंकि पहला स्टेटमेंट कुछ अलग ही बात कर रहा है अरिथमेटिक और लॉजिक ऑपरेशन की। तो इसका फाइनल आंसर है बी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, trojans that activate on certain dates are often called. कुछ ऐसे प्रोग्राम्स जो कंप्यूटर को हार्म करते हैं और वो किस पर्टिकुलर डेट पर ही काम करेंगे। सपोज करते हैं जैसे कि, कि 2 जुलाई को ही कोई ट्रोजन है वो रन करेगा, उससे पहले आपके पीसी में होगा भी तो वो कुछ नहीं करेगा। तो यहाँ एक ही टर्म है जो उससे रिलेट कर रहा है, वो है टाइम बॉम्ब। सारे के सारे स्टेटमेंट जनरली सही इस तरह के क्वेश्चंस में कभी नहीं होते हैं। तो इस तरह से हमने आंसर लगा लिया। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था बी, ये जनरल क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a passive attack. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ कैटेगरी में होगा, ये सबसे नहीं बनेगा, ये एक टफ क्वेश्चन है। देखिए जब एग्जाम में इस तरह के हमें क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे तो हमें पैनिक नहीं करना है, बहुत कामनेस के साथ जो हमारा इंट्यूशन कहेगा उस टाइम पर हमें उसको सॉल्व कर देना है। इसका एक्चुअल आंसर है सी, मॉडिफिकेशन ऑफ मैसेज। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन हमें नहीं बन रहे हैं तो हम उस पर कुछ कर नहीं सकते, हम परेशान नहीं हो सकते, यार मैंने इतना पढ़ लिया एग्जाम से पहले अब मेरे से ये बन नहीं रहा है, मैटर ही नहीं करता। आपसे नहीं किसी से नहीं बन रहे होंगे। कई क्वेश्चन ऐसे भी हैं इसमें जो काफ़ी टफ हैं और कई ऐसे भी हैं जो बहुत ईजी हैं, सबसे बन जाएंगे। पैनिक नहीं करना, मैंने सिर्फ बताया क्वेश्चन को देखकर अगर आप पैनिक कर रहे हैं, डर रहे हैं, घबरा गए, मतलब आप एग्जाम के दिन भी बिगाड़ देंगे। ये क्वेश्चन देखिए मजे से बिल्कुल, अच्छा ये मेरे से नहीं बनता, ठीक है ये बनता है कोई बात नहीं, जो बनता है उसको कर दिया, जो नहीं बनता ऑल राइट, अभी देखकर सीख लिया। एग्जाम में भी आएगा, परेशान नहीं होना, वहां पैनिक नहीं करना है, वहां बहुत कंफर्ट और काम आपको मेंटेन करके रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a technique of accumulating round of errors or other small quantities in calculation and saving them up for later withdrawal.
अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, कुछ एरर की बात हो रही है कि एरर्स को एक्यूमुलेट कर रहे हैं और उसको एक साथ हम क्या करेंगे, बाद में विड्रॉ करेंगे, मतलब किसी टाइप के अटैक की बात हो रही है। तो यहाँ दो वर्ड्स हैं, सेबोटाज और सलामी अटैक, जो किसी अटैक से रिलेटेड बात कर रहे हैं। इसका फाइनल आंसर है सलामी अटैक। देखिए अगर क्वेश्चन में चार में से आप दो भी एलिमिनेट कर लेते हैं ना, दो ऑप्शन बचते हैं तो भी बहुत अच्छा है। मैक्सिमम क्वेश्चन हमें एटलीस्ट ऐसे ढूंढने हैं एग्जाम में जिसमें हम एटलीस्ट दो ऑप्शंस तो एलिमिनेट कर लें, तभी हमारे सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे। नेक्स्ट हम कुछ टोपोलॉजी के क्वेश्चन हैं। A central computer surrounded by one or more satellite computers is called. अब ये देखिए बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपसे ये भी नहीं बन रहा है दैट मीन्स रिवीजन की ज़रूरत है। इसका आंसर है स्टार नेटवर्क। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the topology with highest reliability is. ये भी एक सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने टोपोलॉजी अच्छे से पढ़ी होंगी तो बन जाएगा। इसका आंसर है मैश टोपोलॉजी, ऑप्शन बी। तो देखिए इस वीडियो में अगर आपसे क्वेश्चंस नहीं भी बने, मान लेते हैं आपसे दस में से छः भी बन रहे हैं ना तो बहुत अच्छा है, लेकिन आपसे दस में से एक या दो ही बने हैं, दैट मीन्स आपकी कंप्यूटर की प्रिपरेशन अच्छी नहीं है। तो अगर आपको इस वीडियो को से अगर आप कुछ सीख सकते हैं तो मैं बस यही कहूँगा कि अगर आपसे नहीं बना है तो अभी भी टाइम है, इसलिए ये लास्ट मिनट पे वीडियो है कि एक बार आप चेक कर लें ताकि एग्जाम से पहले आपको रियलाइज हो जाए अभी थोड़ा सी गलतियां हो रही हैं। अब मैंने कंप्यूटर दिखाया, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ कंप्यूटर में ही इशू है। अगर आपके बाकी सब्जेक्ट्स में भी आपको लग रहा है कि हाँ रिवीजन अच्छे से नहीं हुआ है तो लास्ट मोमेंट है, ज़्यादा किसी टेस्ट सीरीज किसी चक्कर में मत पड़ो, सिर्फ और सिर्फ बेसिक रिवीजन पे फोकस करो, इतना ही हमें ध्यान रखना है। अगर आपसे टोपोलॉजी के क्वेश्चन बन रहे हैं, ट्रोजन अटैक बन रहा है, दैट मीन्स आपकी तैयारी अच्छी है। अब बहुत टफ क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन पूछने की ना कोई कमी नहीं होती। अभी अगर मेरे को आपको क्वेश्चन देने होंगे, मैं पचास क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन, पाँच सौ क्वेश्चन, हज़ार क्वेश्चन ला दूंगा। क्वेश्चंस की कमी कभी नहीं होती है। लेकिन हमें क्वेश्चन सॉल्व करना पर्पज नहीं है। हमारा पर्पज ये है कि जो बेसिक सोर्सेस हमारे लिए ह्यूमनली पॉसिबल है पढ़ पाना, वो पढ़ना है। वैसे भी UPSC के एग्जाम्स की तैयारी साल भर होती है, तो ऐसा तो है नहीं कि आप अब चार पाँच दिन में कुछ बहुत अच्छा कर लेंगे। बस इस चीज़ को ध्यान रखना है कि एग्जाम में Confidence नहीं गिरना चाहिए आपका। Confidence गिरने की वजह से आपका पेपर नहीं रुकना चाहिए। वहां पर जाकर पैनिक नहीं करना, और खासकर जिनने सिविल सर्विस दिया था वो तो गलती करें ही ना, नहीं भी बन रहा है तो कामनेस मेंटेन रखें, एटलीस्ट उससे चांसेस है कि कामनेस रखोगे तो कुछ क्वेश्चन सही कर दोगे, क्योंकि आप डरे तो फिर आपसे बनते क्वेश्चन भी गलत होंगे। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। कोई डाउट्स है तो कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।